इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन तपाएं नमस्कार मैं हूँ जोतसना पाटनी इस वक्त की एक बड़ी खबर इराक से आ रही है जहां एक अस्पताल के कोविड बॉर्ड में आग लगने से पचास से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गवाई है ये दर्दनाख हाथसा इराक के दक्षणी शहर नासिर्याह में हुआ है मरने वालों में ज्यादतर लोगों की जान जलने से गई है सत्तर बेड के इस वॉर्ड को तीन महीने पहले ही शुरू किया गया था आग लगने के कारणों की फिलहाल जांच की जा रही है एक साल के अंदर इराक में ये दूसरा बड़ा हाथसा है इससे पहले एक कोविड अस्पताल में ऑक्सिजन टैंक फटने से 80 लोगों ने अपनी जान गवाई थी इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको इराक से बता रहे हैं